दे दी है। EWS आरक्षण जो 10 फीसदी आरक्षण 2019 में संविधान संशोधन के बाद 10 फीसदी आरक्षण समाज के कमजोर आर्थिक आर्थिक रूप से कमजोर तबके के लिए जो 10 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था की गई थी सरकार की ओर से 2019 में, वो अब जारी रहेगी। इस EWS आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी और पांच जजों की संविधान पीठ इस वक्त अपना फैसला सुना रही है। तीन जजों ने इसका समर्थन किया है, यानी कि EWS आरक्षण अब जारी रहेगा। हालांकि अभी चौथे जज जो जस्टिस एस रविंद्र भट्ट हैं वो अपना फैसला सुना रहे हैं, वो इसके खिलाफ हैं, इसका समर्थन वो नहीं कर रहे हैं। लेकिन संविधान पीठ में पांच जज हैं और पांच जजों में से तीन जजों ने EWS आरक्षण के पक्ष में अपना फैसला दिया है, यानी कि EWS आरक्षण को संविधान पीठ और सुप्रीम कोर्ट की हरी झंडी मिल, मिल गई है और EWS आरक्षण अब जारी रहेगा। 2019 में संविधान संशोधन के जरिए EWS आरक्षण लाया गया था। समाज के आर्थिक रूप से जो कमजोर तबके हैं उन्हें 10 फीसदी आरक्षण दिया गया था, जिसको सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। ये कहा गया था कि ये आरक्षण वैध नहीं है, ये आरक्षण जो ओबीसी, एससी, एसटी है उन आरक्षणों को ये प्रभावित कर सकता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं माना है। सुप्रीम कोर्ट ने पांच में से तीन जजों ने इसका समर्थन किया है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से EWS आरक्षण को हरी झंडी दे दी गई है और तीन जज इसके समर्थन में हैं। एक जज जो अभी फैसला सुना रहे हैं वो इसके समर्थन में नहीं है। हालांकि अभी चीफ जस्टिस को भी अपना फैसला सुनाना है, लेकिन पांच में से तीन जज इसके समर्थन में हैं, यानी कि EWS आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट की ओर से हरी झंडी दे दी गई है। EWS आरक्षण 2019 में संविधान संशोधन के जरिए लागू किया गया था। आर्थिक रूप से जो कमजोर तबके हैं उनके लिए सरकारी नौकरियों में 10 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई थी और उसको चुनौती दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में कई सारे तर्क देते हुए, और सुप्रीम कोर्ट ने उन तर्कों को नहीं माना है।